Hello everyone, welcome back to my channel. आज देखिए मैं आपके लिए ये design लेकर आई हूँ। बहुत ही खूबसूरत design है और दो सिलाइयों का design है, तो बनता भी बहुत आसानी से है और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। तो सबसे पहले आप बॉर्डर बना लीजिए, जो भी बॉर्डर आपको पसंद हो, और उसके बाद जब हम ये design बनाएंगे तो फंदे हमें बिल्कुल भी बढ़ाने नहीं है। बॉर्डर के बाद हमें फंदे बिल्कुल भी नहीं बढ़ाने, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो बहुत सिंपल है, आइए देखिए इसे कैसे बनाना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बहुत ही खूबसूरत design है, बेबी के sweater में भी बहुत अच्छा लगेगा, ladies sweater में भी और gents, gents sweater में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले हम बॉर्डर बना लेंगे, फिर दो सिलाइयाँ हम सिंपल निकाल लेंगे। अब हम सीधी साइड में आ जाएंगे और पहले फंदे को हम बिना बुना उतार लेंगे और अब हम करेंगे धागा आगे और अब हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे और दूसरा फंदा हम ऐसे ही उतारेंगे और उसके आगे से हम धागे को ले आएंगे। अब फिर एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, फिर दूसरे फंदे को हमें उतारना है और धागा आगे ले आएंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर फंदे को बिना बुना उतारेंगे और धागा आगे से ले आएंगे, फिर एक उल्टा बनाएंगे, फिर फंदा बिना बुना उतारेंगे और धागा आगे से ले आएंगे। इस तरीके से हमें पूरी सीधी सिलाई बना लेनी है। दूसरी सिलाई में यानी कि रॉन्ग साइड में हम आ जाएंगे, उल्टी साइड में। पहले फंदे को हमें बिना बुना उतार लेना है और दूसरे फंदे को भी फिर हमें इस तरीके से बुन लेना है उल्टा। अब जो फंदा हमने पिछली सिलाई में उतारा था उसे हमें उतारना है और दो फंदे हमारे उल्टे बनेंगे। ध्यान से देखिएगा, उतारे हुए फंदे को हमें उतार लेना है और दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। तो उल्टी सिलाई में यही pattern चलेगा, दो फंदे हमारे उल्टे बनेंगे और जो फंदा हमने उतारा था उसको हमें उतार लेना है। तो बस यही दो सिलाइयों का design है जो हर बार हमारा रिपीट होगा। आप सीधी साइड में देखिएगा, पहले फंदे को हमें उतार लेना है, इससे हमारा जो कॉर्नर है उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अब देखिएगा ये फंदा जो हमारा सिंगल था इसके आगे से हमें धागा ले आना है और जो फंदा हमारा धागे के साथ था उसे हमें उल्टा बना लेना है। देखिएगा सिंगल फंदे के आगे से हमें धागा ले आना है और दो फंदों का हमें एक बना देना है। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, दो का हमें एक बना देना है और जो हमारा फंदा सिंगल है उसके आगे से हमें धागा ले आना है। तो ये बैलेंस जो है बिल्कुल बराबर रहेगा, दो का एक बनता जाएगा और एक का दो बनेगा, इस तरीके से कि धागा आगे आ जाएगा। और अब उल्टी साइड में एक बार फिर से ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को हमें उतार लेना है और फिर हमें बनाना है, उतारे हुए फंदे को हमें उतार लेना है और दो फंदे हमें उल्टे बना देने हैं।
उल्टी सिलाई में इसी तरीके से हमेशा कोई गड़बड़ नहीं होगी, दो फंदे उल्टे आएँगे और उतारे हुए फंदे को उतार लेना है। आप सीधी साइड में एक बार फिर से देख लीजिएगा, बस यही सिलाइयों को रिपीट करना है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बनाकर बता देती हूँ ताकि आसानी से समझ में आ जाए। देखिए धागे को आगे ले आए, दो का एक बना दिया, सिंगल फंदे को ऐसे ही उतारना है, आगे से धागा ले आना है। अब दो फंदों का एक बनाना है, सिंगल फंदे को ऐसे ही उतारना है, धागा आगे ले आना है और दो का एक बना देना है। है ना बहुत सिंपल design. तो बनाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो यहाँ पर इस design से मैं बनाने वाली हूँ बेबी sweater. तो sweater जब कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगी। तो इसी तरीके से बने रहिएगा आप मेरे साथ। ये sweater मैं कंप्लीट करके आपको ज़रूर दिखाऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। उल्टी सिलाई में देखिएगा फिर से वही pattern है और सीधी में फिर से वही है। तो बहुत ही आसान design है। एक बार फिर से देखिएगा, पहले फंदे को हमें बिना बुना उतार लेना है, धागा आगे ले आना है और जो फंदा हमारा सिंगल है उसके आगे से हमें धागा लेके आना है और फंदे को बिना बुना उतार लेना है और फिर हमें दो का एक बना देना है। है ना, देखिए कितना सुंदर लग रहा है बनने के बाद और बहुत ही इजी है, सिर्फ दो सिलाइयों का design है। ध्यान से देखिए, उतारे हुए फंदे को उतार लेना है और दो फंदों को उल्टा बना देना है। इस design को honey comb design भी बोलते हैं, क्योंकि देखिएगा ये इसी तरीके से लगता है ना देखने में। तो बनाइए, फिर मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। Thank you.